इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। D-Lucs Soft Gel Capsule is used in the treatment of vitamin D deficiency and osteoporosis. यह कैल्शियम को अवशोषित करने में शरीर की मदद करता है। हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम आवश्यक है। इसका इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपका आहार पर्याप्त पोषण प्रदान नहीं करता है। D-Lucs Soft Gel Capsule should be taken as directed by your doctor. इसे खाने के साथ या बाद में लेना सबसे बेहतर है क्योंकि ऐसा करना आपके शरीर को इसे एब्जॉर्ब करने में मदद करता है और सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए आपको नियमित रूप से इसे लेना चाहिए। अगर आप ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अन्य दवाएं भी दी जाएंगी। यह दवा केवल इलाज के पूरे कोर्स का एक हिस्सा हो सकती है। इसमें आपके आहार में बदलाव करना और कैल्शियम और विटामिन सप्लीमेंट लेना भी शामिल है। अपने आहार में पर्याप्त कैल्शियम और विटामिन डी प्राप्त करने के लिए आपको खाने वाले खाद्य पदार्थों के बारे में सीखना चाहिए। D-Lucs Soft Gel Capsule has few side effects and none are common. अगर आप बहुत ज़्यादा लेते हैं तो आपको कमजोरी, मांसपेशियों में दर्द या अपने मुंह में धातु का स्वाद आ सकता है। अगर आप ऐसे किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं तो अपने डॉक्टर के साथ बात करें। वे लक्षणों को कम करने या उनका इलाज करने में आपकी मदद कर सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपके रक्त में कैल्शियम का उच्च स्तर है या अगर आपको दिल, किडनी या लिवर की कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को बताएं। कुछ अन्य दवाएं विटामिन डी तीन के अवशोषण को कम कर सकती हैं, इसलिए अपने डॉक्टर को अपनी उन अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जिनके बारे में आप यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि उन्हें लेना सुरक्षित है। यह दवा गर्भावस्था के दौरान मदद कर सकती है जब आपके शरीर को अधिक विटामिन डी की ज़रूरत होती है, लेकिन इसकी बहुत अधिक मात्रा आपके बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। अपने डॉक्टर से चर्चा करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।